नमस्कार, मैं अमितेश अग्निहोत्री। मोदी राज में भारत की लोकतांत्रिक संस्थाएँ एक एक कर धराशायी हो रही हैं, तो चुनाव आयोग भी कैसे अछूता रहता। मोदी सरकार में चुनाव आयोग भी ऐसी संस्था है जिसकी विश्वसनीयता सबसे ज्यादा गिरी है। कल चुनाव आयोग ने तमिलनाडु, केरल और पश्चिम बंगाल में चुनावी तारीखों का ऐलान किया तो आयोग पर उठने वाले सवालों की बाढ़ आ गई। 234 सीटों वाले तमिलनाडु में एक चरण में और दो सौ चौरानबे सीटों वाले पश्चिम बंगाल में आठ चरणों में चुनाव कराने का चुनाव आयोग का फैसला किसी के भी पल्ले नहीं पड़ रहा है। चुनाव आयोग के मुख्य चुनाव आयुक्त सुनील अरोड़ा ने पश्चिम बंगाल में आठ चरणों में मतदान करवाने के पीछे जो तर्क दिया है, उससे साफ नजर आ रहा है कि अरोड़ा साहब की जुबान का रंग भगवा हो चुका है। सुनील अरोड़ा साहब का कहना था कि तमिलनाडु देश का सबसे शांत राज्य है, इसलिए वहां एक चरण में चुनाव हो जाएगा। इससे यह साफ दिख रहा था कि मुख्य चुनाव आयुक्त एक तरह से भाजपा जो संदेश देना चाहती है उसे अपने मुखारविंद से मतदाताओं तक पहुंचाना चाहते हैं। भाजपा बराबर पश्चिम बंगाल की कानून व्यवस्था पर सवाल उठाती रही है। केंद्रीय मंत्री स्मृति ईरानी ने एक दिन पहले पश्चिम बंगाल के शासन को हिंसा का दौर बताया था। मुख्य चुनाव आयुक्त बाकायदा भाजपा की चुनावी टीम के अनऑफिशियल स्टार प्रचारक बनकर उभर रहे हैं। उनके बयानों को देखें तो ऐसा लग रहा है कि वो पश्चिम बंगाल में भाजपा के पक्ष में जनमत तैयार करने का काम कर रहे हैं। गौरतलब है कि अरोड़ा साहब इस साल 13 अप्रैल को रिटायर भी होने वाले हैं और बहुत संभव है कि उन्होंने पूर्व चीफ जस्टिस रंजन गोगोई के दिखाए रास्ते पर चलने को ही अपना एकमात्र ध्येय मान लिया हो। वैसे मुख्य चुनाव आयुक्त सुनील अरोड़ा के पश्चिम बंगाल में आठ चरण में चुनाव करवाने की घोषणा पर प्रतिक्रियाएं आनी शुरू हो गई हैं। पश्चिम बंगाल की मुख्यमंत्री ममता बनर्जी ने प्रेस कॉन्फ्रेंस करके बंगाल में आठ चरणों में चुनाव करवाने पर सवाल खड़े किए हैं। उन्होंने कहा कि ये भाजपा के कहने पर करवाया जा रहा है और चुनाव आयोग ने वही किया जो भाजपा ने कहा। ममता बनर्जी ने सवाल पूछा है कि जब तीन राज्यों में एक चरण में और असम में तीन चरणों में चुनाव कराया जा रहा है तो बंगाल में आठ चरणों में चुनाव कराने का फैसला क्यों लिया गया। ममता का कहना है कि एक ही जिले में दो तीन चरणों में चुनाव क्यों कराए जा रहे हैं। ममता सीधे आरोप लगा रही हैं कि यह सब भाजपा ने जानबूझकर करवाया है। ममता बनर्जी का कहना है कि केंद्रीय गृह मंत्री अपनी ताकत का गलत इस्तेमाल कर रहे हैं, लेकिन भाजपा को बंगाल की जनता जवाब जरूर देगी। खेल जारी है, हम खेलेंगे और जीतेंगे।
भारतीय कम्युनिस्ट पार्टी के महासचिव दीपांकर भट्टाचार्य ने भी चुनाव आयोग पर सवाल उठाए हैं। उन्होंने ट्वीट कर पूछा है कि चेन्नई में पाँच दिवसीय टेस्ट मैच अहमदाबाद में दो दिवसीय प्रकरण बन जाता है, तमिलनाडु में एक दिन में चुनाव, पश्चिम बंगाल में आठ चरणों में फैल जाता है। क्या आप में से कोई भी इस नंबर गेम की व्याख्या कर सकता है? गौरतलब है कि पश्चिम बंगाल में पहले चरण का मतदान 27 मार्च को पाँच जिलों की 30 विधानसभा सीटों पर होगा। दूसरे चरण का मतदान 1 अप्रैल को चार जिलों की 30 विधानसभा सीटों पर होगा। तीसरे चरण का चुनाव 6 अप्रैल को 31 विधानसभा सीटों पर होगा। चौथे चरण का मतदान 10 अप्रैल को 44 विधानसभा सीटों पर होगा। पांचवा चरण का मतदान 17 अप्रैल को 44 विधानसभा सीटों पर होगा। छठे चरण में 22 अप्रैल को 43 विधानसभा सीटों पर चुनाव होगा। सातवें चरण में 26 अप्रैल को 36 विधानसभा सीटों पर और आठवें चरण में जो आखिरी चरण है 29 अप्रैल को 35 विधानसभा सीटों पर चुनाव होगा।
अगर आप हमें YouTube पर देख रहे हैं तो सब्सक्राइब करें हमारा चैनल Kabeer News और बेल आइकन टैप करें ताकि आपको नोटिफिकेशन मिलता रहे हमारे हर वीडियो के अपडेट का। और अगर आप हमें फेसबुक पर देख रहे हैं तो लाइक करें हमारा फेसबुक पेज Kabeer News.